हेलो फ्रेंट्स, आज हम बना रहे हैं बर्फी बर्फी बनाना सबको बहुत हीं यह जदा डिफिकल्ट लगता है लेकिन रॉम इसे बहुत ही एजी तरीखा से बनाने वाले हैं यह बर्फी आपको बिलकुल मावा की बर्फी जासा लोगेगा तो आप भी टुकड़े करके भी पीछ सकते हैं लेकिन छोटा टुकड़े करने से जल्दी पीछ जाएगा इसलिए मैं छोटा टुकड़े कर रहे हूं तो देखिए हमारा यह ग्राइंड हो गया है अब हम इसे बावल में निकाल लेंगे और इसको एक साइड में रख देंगे अब फिर च बिरेट ज्याधा हो तो उससाब मिल्क डालेंगे हमने लिया हाव ड़ी तक हम बाइल होने देंगे तो देखिए हमारा मिल की यह बाएल हो गया है अब हम इसे स्पेटूला से चलाते हुए इसको गाढ़ा करेंगे हम इसे इतना गाढ़ा करना है कि अधिए रबडि के फो मे क्रीम है एक दिन पहले ही हमने निकाल के रखा था ज्यादा पुराना क्रीम का यूज नहीं करेंगे हम इसे ताजा फ्रिश क्रीम कहीं यूज करेंगे अब मैं इसमें डाल दूंगी ब्रेड और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो देखिए कितना इजी प्रोसेस है इसे बन करके आप ले जा सकते कोई नहीं कहेंगा कि ब्रेड की बनी हुई बर्फी है यह बहुत ही ज्यादा टेस्टी होती है आप पूरे प्रोसेस को देखते जाहिए अब मैं इसमें डाल लूंगी टू टेबल स्पुन जागिरी पाउडर आप जागिरी पाउडर के जगह पर ची लाते हुई हमारा यह जो शॉफ्ट हो जाए हला बन फोन में आगया है अब मैं इसमें डालूंगी वह चमच घी और इसको अच्छा चलाते हुए भूनेंकर अच्छा से पक्जाया इसको चलाते हुए पकाते हुए हमें 10 मिनिट्स तक इसे भूनना है आप बर्फी को फिर देन का मिक्स्चर को डालेंगे और इसको हाथों से दाबा दाबा करके ऐसे सेट करेंगे देखिये करूं हाथों से SEN पैल आइधु करेंगे फिर in इस्व पिटूला के मदंद से इसे अच्छा सा हम एसे बरेंगे इसको कवर कर देंगे अगर आपके पास एलमुनियम परत ना हो तो आप इससे किप कर सकते ड्राइफ भी किवह जा सकते अब हम इसे स्क्वायर सेप में कट कर लेंगे कट करने के बाद हम इसे प्लेटिंग करेंगे तो देखिए हमारा ये वर्फी बन के तयार है देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है कोई नहीं को सकता कि ये ब्रेड के वर्फी है और इस वाद में भी एक दम मावे के वर्फी जैसा है आप भी बनाईए और खाईए और हम्य झाल